Hello friends, a very good morning to all of you. सबसे पहले तो आपको सबको हमारी तरफ से दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो आज हम अपना पहला टॉपिक देखते हैं जो कि है Q R SAM missile system. ठीक है, अब वो है क्या? Quick reaction surface to air missile system है, जिसको भी हमारी डी आर डी ओ ने इसको टेस्ट किया है। <clears throat> तो देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा होता क्या है ये। तो ये है single stage solid propellant rocket motor system से ये चलता है और हर तरह की इंडिजिनस सब सिस्टम से ये बना है। इंडिजिनस मतलब मेड इन इंडिया है सब कुछ। अब ये थोड़ा बताऊं आपको क्या होता है कि single stage solid propellant rocket motor. अब इसके अंदर क्या होता है कि जैसे आपने पहले देखा होगा कि जब हमारी तोप वगैरह कैसे चलती थी, पहले हम गन पाउडर डालते थे उसमें, पीछे से एक ऐसे उसमें आग लगाते थे और फिर वो जाके ब्लास्ट होता था वो गन पाउडर, और हमारा तोप का गोला उड़ता हुआ जाता था। तो ये उसी कंसेप्ट पे ये मिसाइल सिस्टम भी चल रहा है और इसमें सॉलिड रॉकेट फ्यूल, ये देख रहे हो ना आप, सॉलिड रॉकेट फ्यूल इसके अंदर यूज़ हो रहा है। सॉलिड रॉकेट फ्यूल क्या होता है कि कोई ना कोई गन गन पाउडर एक तरह का कोई ना कोई, जैसे पहले बहुत पहले एल्यूमिनियम पाउडर यूज़ किया जाता था, अब कोई और यूज़ कर कर दिया गया होगा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के हिसाब से, लेकिन सॉलिड ही होगा वो, मतलब पाउडर फॉर्म में ही होगा, जिसको किसी तरह से मतलब एक तरह से इग्नाइट किया जाएगा और फिर वो एक्ट हो, मतलब जब वो चल जाएगा तो उसी के बेसिस पे हमारा जो मिसाइल है वो लॉन्च होगा। ठीक है, अब इसके अंदर होता क्या है कि अगर आपने समझ लीजिए एक बार उसको आग लगा दी एक तरह से किसी तरह से उस पाउडर को, तो उसको आप उस स्टेज को आप रोक नहीं सकते, वो सिंगल स्टेज है। ठीक है, उसमें बाद आप में आप ये नहीं कर सकते, अगर आपने उसको लॉन्च कर दिया, एक बार चला दिया तो उसको आप बंद नहीं कर सकते, क्योंकि आपने तो आग लगा दी, अब तो वो निकल के ही रहेगा मिसाइल। ठीक है, तो ये सिंगल स्टेज है, तो ये दिखा है ना single stage solid propellant rocket motor, तो वो <clears throat> एक ही स्टेज है उसमें, तो उसको आप रोक नहीं सकते एक बार अगर आपने चला दिया। तो इसको बेसिकली आप लो फ्लाइंग ऑब्जेक्ट्स जो होते हैं ना उनको टारगेट करने के लिए, और जो स्मॉल रेंज के होते हैं 25 से 30 किलोमीटर की जो रेंज के टारगेट में होंगे, उन जो हमारे टारगेट्स होंगे इस रेंज में, उन्हीं को हम टारगेट करने के लिए ये मिसाइल सिस्टम का हम यूज़ करेंगे। ठीक है, तो इसको प्रॉपरली डीआरडीओ ने बनाया है, इंडियन आर्मी के लिए बनाया है। ठीक है, तो ये याद रखना। सबसे पहला ये बनाया गया था जून 2017 में, तो अब ये उस और धीरे धीरे और भी धीरे धीरे आई जा रहे हैं Q R Q S R M, तो ये Q R S S A Ms. ठीक है, तो ये गलती से ये Q S R A M लिख दिया, इसको आप समझ लेना Q R Q R S A M है। ठीक है, तो <clears throat> नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम अपना टेक्निकल रिसेशन। टेक्निकल रिसेशन क्यों न्यूज़ में चल रहा है कि आरबीआई ने अभी रिपोर्ट दी है, अभी रिसेंटली ही रिपोर्ट ऐसी देनी शुरू की है जिसमें वो current state of the economy के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, तो उन्होंने बोला है कि अभी जो रिसेंट हमारा सितंबर वाला क्वार्टर ख़त्म हुआ है, अभी जो जुलाई अगस्त सितंबर वाला, तो सितंबर वाला जो क्वार्टर ख़त्म हुआ है, तो ये हमारा रिसेशन वाला क्वार्टर है। ये अब एक तरह से हम हमारी इंडियन इकॉनमी टेक्निकल रिसेशन की तरफ मूव कर रही है। ठीक है, तो आपको रिसेशन तो पता होगा, जिसने इकोनॉमी में नहीं पढ़ा तो उसको ओवरव्यू बता देता हूँ कि रिसेशन मतलब क्या होता है कि जब हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही होती है तो मतलब बहुत लंबे टाइम से या दो, एक या दो क्वार्टर तक लगातार अगर ग्रो कर रही हो तो उसको हम एक्सपेंशनरी फेज बोलते हैं, ठीक है। लेकिन अगर हमारा जीडीपी जो है, जो हमारा जीडीपी होता है, अगर वो कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है, मतलब कम हो रहा है बहुत, एक दो क्वार्टर से या तीन चार क्वार्टर से लगातार, तो हम कहते हैं कि हमारी इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है, ठीक है। अब रिसेशन जो है वो क्या चीज़ होती है? एक्चुअली रिसेशन की ना कोई यूनिवर्सल डेफिनेशन है नहीं ऐसी, ठीक है, कि कब हम कहेंगे कि अब हमारी इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है। तो हम एन बी ई आर जो यू एस की जो की जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसका डेटा ही हम यूज, उसकी ही डेफिनेशन को यूज़ करते हैं। तो वो कहते हैं कि एक इकोनॉमी रिसेशन में तब जाती है जब वो कुछ महीने से अगर एक साल तक लगभग अगर उसका डिक्लाइन रहा है हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी में, तो हम ये कहेंगे कि वो इकोनॉमी रिसेशन में जा चुकी है, ठीक है। तो अब जो रिसेशन है उसका कोई सिर्फ जीडीपी से ही लेना देना नहीं है, उसके और भी कई तरह के इंडिकेटर्स होते हैं। सिर्फ जीडीपी ग्रोथ कम होने का मतलब ये नहीं है कि आपकी इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है, और भी बहुत सारे तरह के इंडिकेटर होते हैं। एम्प्लॉयमेंट भी जैसे उसके अंदर एक इन, इन, एक इंडिकेटर होता है कि अगर एम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा डाउन हो, एम्प्लॉयमेंट जो है वो फॉल इन एम्प्लॉयमेंट हो, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा बढ़ गई हो, वो भी काउंट किया जाएगा रिसेशन को डिक्लेयर करने में, ठीक है। तो जीडीपी ग्रोथ ही सिर्फ उसका एक मापदंड नहीं है, और भी चीज़ें हम इकोनॉमिक एक्टिविटी में देखते हैं, डेप्थ, डिफ्यूजन और ड्यूरेशन। डेप्थ मतलब तो आपको पता है गहराई, डिफ्यूजन मतलब कितना स्प्रेड है वो इकोनॉमिक जो डिक्लाइन है हमारी इकोनॉमी में, कितना ज़्यादा स्प्रेड है, कितने सारे सेक्टर्स को उसने इंक्लूड किया हुआ है। तो अब जैसे इंडिया में अगर ऑटोमोबाइल सेक्टर अच्छा चल रहा है इस टाइम पे, और मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, अगर टेलीकॉम सेक्टर भी अच्छा चल रहा हो लेकिन कुछ सेक्टर्स अगर डिक्लाइन में हो तो तब हम ये नहीं कहेंगे कि हमारी इकोनॉमी रिसेशन में है, ठीक है। ड्यूरेशन का भी हमको देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ये नहीं कि सिर्फ एक महीने इकोनॉमिक एक्टिविटी अच्छी नहीं रही या दो महीने तो आप कह दो कि हमारी इकोनॉमी रिसेशन में चली गई है। तो डेप्थ, डिफ्यूजन और ड्यूरेशन तीनों का देखना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। अब टेक्निकल रिसेशन क्या चीज़ है? हमारे को आरबीआई ने बोला ना कि टेक्निकल रिसेशन में हमारी इकोनॉमी गई है अभी, ठीक है। अब टेक्निकल रिसेशन का मीनिंग क्या है कि जब दो क्वार्टर्स, अब क्वार्टर क्या होते हैं, तीन मंथ का टाइम फ्रेम होता है, उसको एक क्वार्टर कहते हैं ना। जनवरी टू जैसे मार्च एक क्वार्टर होगा, मार्च से हो गया मई एक क्वार्टर हो गया, I am sorry April to June एक क्वार्टर हो गया, फिर जुलाई टू सितंबर एक क्वार्टर हो गया। तो ऐसे जब दो लगातार क्वार्टर तक अगर रिसेशन आया रहे इकोनॉमी में, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटी डिक्लाइन पे रहे, तब हम कहते हैं कि हमारी जो इकोनॉमी है वो टेक्निकल रिसेशन में जा चुकी है, ठीक है। तो ये हमारी जो इकोनॉमी अभी रिसेशन प्रॉपरली नहीं गई है, फर्स्ट टाइम हमारी इकोनॉमी इंडिया की हिस्ट्री में, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस का जो एक इशू आया है हमारी इकोनॉमी में, ये भी फर्स्ट टाइम ही आया है हिस्ट्री में। लास्ट टाइम ये नाइनटीन ट्वेंटीज़ में स्पेनिश फ्लू आया था 1918-20 के आसपास, तो ये ऑलमोस्ट 100 साल के बाद ये चीज़ आई है। तो इंडिपेंडेंट इंडिया में तो पहली बार ही ये चीज़ आई है, तो इसलिए जो टेक्निकल रिसेशन भी हमारे इंडिपेंडेंट इंडिया में ये फर्स्ट टाइम आया है, ठीक है। तो क्या ये एक्सपेक्ट अनएक्सपेक्टेडली हुआ है कि ये टेक्निकल रिसेशन इंडिया में आ गया है? तो वो कह रहे हैं कि नहीं, ऐसा नहीं है, बल्कि हमारे जो इकोनॉमिस्ट्स हैं वो तो ये प्रेडिक्ट कर रहे थे कि दिसंबर तक हमारी जो इकॉनमी है वो रिसेशन में रहेगी, ठीक है। अक्टूबर से दिसंबर तक के पीरियड में भी रिसेशन में रहेगी। लेकिन फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने बोला है, जैसे कुछ अभी हमने परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स भी देखा है तो वो अच्छे से ग्रो होने लग गया, हमारी मैन्युफैक्चरिंग भी पिकअप हो गई है। तो वो कह रहे हैं कि शायद ये जो रिसेशन का जो पीरियड है वो सितंबर अक्टूबर में ही ख़त्म हो चुका है, अब हमारी इकॉनमी बल्कि पॉजिटिव ग्रोथ की तरफ मूव करनी शुरू ऑलरेडी हो चुकी है, ठीक है। तो हमारी जितनी हमने एक्सपेक्टेशन रखी थी कि जितना ज़्यादा बुरा परफॉर्म करेगी उतना एक्चुअली परफॉर्म हमने नहीं किया है बुरा, बट स्टिल हम टेक्निकल रिसेशन की फेज़ में फिर भी चले गए थे, ठीक है। तो अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है एरियल स्पेस मिशन। अब ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने एरियल स्पेस मिशन को अडॉप्ट किया है, मतलब उन्होंने कहा है कि हम ये चलाएंगे मिशन, और ये मिशन किस लिए? एक्सोप्लैनेट्स में लाइफ को ढूंढने के लिए, एक्सोप्लैनेट्स के ऊपर स्टडी करने के लिए। अब एक्सोप्लैनेट्स कौन से होते हैं? जो हमारे सोलर सिस्टम से बाहर होते हैं, ठीक है। सोलर सिस्टम तो आपको पता ही होगा कि सन के जो हमारे आसपास जो ये 8 प्लैनेट्स हैं और प्लूटो है, और इन इस सोलर सिस्टम के बाहर जो प्लैनेट्स हैं जिनके अलग अपने स्टार्स हैं, सन जो उनका स्टार नहीं है, उनके अपने अलग अलग स्टार्स हैं, लेकिन वो सोलर सिस्टम से बाहर हैं, उनको स्टडी करने के लिए ये एरियल मिशन जो है स्पेस मिशन निकाला गया है। 2029 में ये स्पेस मिशन जाएगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा है कि ये 2029 में स्पेस मिशन जाएगा, और इसका बेसिकली काम क्या है कि ये एक्सप्लोर करेगा कि क्या अर्थ के अलावा कहीं पे लाइफ एग्जिस्ट करती है, और क्योंकि अभी तक तो हमारे को एविडेंस कोई ऐसा खास मिला नहीं है जिस जो एक कॉन्क्रीट एविडेंस जिससे हम माने कि हाँ अर्थ के अलावा भी बाहर के सोलर सिस्टम से बाहर भी लाइफ एग्जिस्ट कर सकती है, तो ये उसको स्टडी करने के लिए जाएगा ये पूरा मिशन, ठीक है। तो एरियल जो है ये फर्स्ट मिशन है कि जो एक्सोप्लैनेट्स के केमिकल कॉम्पोजिशन और उनके थर्मल स्ट्रक्चर्स को भी पढ़ के आएगा प्रॉपर और डेटा लेके आएगा उनके बारे में, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वैक्सीनेशन। इंडिया में इस पर कोई एक रिपोर्ट आई है तो उसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो pneumonia and diarrhoea progress report निकाली है अभी recently international vaccine access centre ने। तो ये रिपोर्ट में इंडिया की परफॉर्मेंस जो है वो को बहुत अच्छी भी नहीं है, बहुत ख़राब भी नहीं है। ऑलमोस्ट 3 जो हमारी जो इनकी जिस जिन 5 वैक्सीन्स के बारे में इन्होंने बात की है उसमें इंडिया जो है 3 उन वैक्सीन्स में हम ग्लोबल टारगेट का ऑलमोस्ट नाइनटीन नाइन्टी परसेंट कवरेज ऑलरेडी कर चुके हैं, ठीक है। तो ये वैक्सीन्स, ये वाले इन वैक्सीन्स को कवर किया इस रिपोर्ट ने, diphtheria, DPT vaccine, measles vaccine, haemophilus influenza type B, pneumococcal conjugate vaccine and rotavirus vaccine. तो ये हमारी परफॉर्मेंस है। तो 90% से ऊपर बाकियों में तो हम कर चुके हैं, जिनमें हमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है उनमें भी हमने इम्प्रूवमेंट तो दिखाई है, ठीक है, कि थ, थ, पहले 35% हम रोटा वायरस में कवरेज थी हमारे 2018 में, लेकिन अब वो 2019 में 53% कवरेज हो गई है। तो एक तरह से 18% का हमारा इंक्रीज़ हुआ है हमारी कवरेज में। सेम हमारा न्यूमोकॉकल निमोनिया वाले में 9% परसेंटेज पॉइंट्स का इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। पहले सिर्फ 6% हमारी कवरेज थी 2018 में, उसको हम 15% पे ले गए हैं 2019 में। तो इट्स नॉट कि बैड हम हम बैड परफॉर्म कर रहे हैं, हम परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं, बट हाँ अभी हम ग्लोबल टारगेट्स इन दो इन दो जो वैक्सीन्स में हम अचीव नहीं कर पाए हैं, ठीक है। और इंडिया जो है ये जो इस इस रिपोर्ट ने टेन इंडिकेटर्स को ट्रैक किया है, breast feeding, immunization, care seeking, antibiotics, ये सारे जितने जो हैं उसमें इंडिया जो है वो ब्रेस्ट फीडिंग के केस में इंडिया टॉप फोर की कंट्रीज़ में प्रेजेंट है, ठीक है। ब्रेस्ट फीडिंग में बहुत अच्छा इंडिया ने परफॉर्म किया है, almost top one of just four countries that exceeded targets for exclusive breast feeding. तो ठीक है, चार कंट्रीज़ जिन्होंने टारगेट्स को एक्सीड कर दिया उनमें से एक इंडिया है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है हमारे लिए, ठीक है। तो अब इस जब वैक्सीनेशन की बात हो रही है तो हम इंद्रधनुष मिशन को कैसे भूल सकते हैं। 2014 में ये मिशन आया था, फुल इम्यूनाइजेशन कवरेज की बात हुई थी जिसमें चिल्ड्रन और प्रेग्नेंट वीमेन दोनों के लिए, ठीक है। तो इसमें ये वाली जितनी डिसीज़ेज लिखी हुई हैं, डिफ्थेरिया, पर्टुसिस, बहुत सारी डिसीज़ हैं, इन सब इन सब की वैक्सीनेशन हमारे बच्चों की और प्रेग्नेंट वीमेन की कर रहे हैं, ठीक है, इंद्रधनुष मिशन के अंदर। अभी रिसेंटली <clears throat> नवंबर में ही, नवंबर 2019 में इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0 भी लॉन्च किया गया था। इसके भी फीचर्स ऐसे हैं कि four rounds of over seven working days में इम्यूनाइजेशन एक्टिविटी चलेगी, चार राउंड्स होंगे उसके अंदर, और एनहांस्ड इम्यूनाइजेशन सेशन होगा, फ्लेक्सिबल टाइमिंग होगी। बेसिकली ये पूरा का पूरा जो हमारा है ये इम्प्लीमेंटेशन पे फोकस है कि मिशन इन, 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 इंद्रधनुष को मिन, हम और ज़्यादा कैसे फैला सकें और अच्छी इम्प्लीमेंटेशन कैसे कर सकें, उसी के लिए ही इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0 निकाला गया था, ठीक है, जो अभी करंटली चल रहा है, ठीक है। अब गोल क्या है मिशन इंद्रधनुष का? गोल ये है कि बेसिकली आपको पता ही होगा कि फिल फुल इम्यूनाइजेशन कवरेज देते हम सारे जो चिल्ड्रन अप टू टू इयर्स की ऑफ एज के और प्रेग्नेंट वीमेन को, ठीक है। अब परफॉर्मेंस इसकी कैसी रही है, जब तक तो ये इन, मिशन इंद्रधनुष जो था हमारा 2014 में आया है दिसंबर में, उससे पहले हम एक परसेंट सिर्फ पर ईयर ग्रोथ कर पाते थे इम्यूनाइजेशन कवरेज में, ठीक है। लेकिन जब से ये मिशन आया तब से हमारी ऑलमोस्ट 6.7% पर ईयर की ग्रोथ हो रही है फुल इम्यूनाइजेशन कवरेज को हमको अचीव करने में, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। और ये इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 2.0 जो ये नवंबर 2019 में है, इससे इस ग्रोथ में देखना आने वाले टाइम में स्टडीज़ में आएगा कि हमने और अच्छा परफॉर्म किया है, ये जो 6.7 की जो हमारी परसेंटेज पॉइंट्स हैं ये और ज़्यादा अच्छी इंप्रूव हो जाएंगी, ठीक है। तो ये सारे फ्रेंड्स हमारे आज के टॉपिक्स थे। तो आप को आपको दोबारा से हमारी तरफ से दिवाली की शुभकामनाएं। Stay safe and happy Diwali to all of you.